हेलो एब्रीवान वेलकम बैक तो मैं चैनल आप सभी का अपरपास लाइफ पित लाव में बहुत बहुत वेलकम हैं तो आप बिलीब कि आप सब एक ताम अच्छे से हैं आज है मंडे मंडे आफ्टरनून का टाइम है और फ्रेश आफ्टरनून से स्टार्ट किया है नेक्स व्लॉग मेरा तो जैसे मैंने कल बोला था कि अभी आप टेंपरेचर काफी अच्छा है और अभी ऐसा है कि मतलब काफी घर्मी लग रही है यहां पर क्योंक्यवाहर धूप है जब मतलब यहां पर टेंपरेचर काफी जादा होती है तो इसलिए यह हेल्थ पे भी काफी इंपाक्ट होता है तो चलो ठीक है जब जैसा है उसको इंजॉय करना बेटर है और मैं भी मतलब पहले से बेटर हूँ लेकिन हाँ वीकमेस है आज ऐसे मॉर्निंग में कुछ मतलब काम इतने दिन तक तो मैंने कुछ भी नहीं किया बीच में एक दिन थोड़ा सा ठीक लगा था तो मतलब थोड़ा बस कुकिंग थोड़ा सा किया था वैसा कुछ नहीं और ऐसा ही चल रहा है और ओविसली जो होता है कि घर के एक मेंबर अगर ठीक ना रहे तो घर की भी हालत उतनी जादा ठीक नहीं रहती तो इधर उधर सा किया मॉर्निंग में दीरे-दीरे ही किया है लेकिन हां तब मुझे वीक्नेस फील हो रही थी और जब आप बहुत दिनों तक मतलब ऐसे एक दम इनक्टिव मोड से एक्टिव मोड में आते हो तो आटोमेटिकली एक वीक्नेस वो हो जाती है तो शायद अभी वैसा ही है जल्दी एकदम पहले जैसा मैं फिट हो जाओ और एक शिवरिंग से होती है कभी-कभी जब वीक्नेस होती है तो वो ठीक होना जरूरी है तो यह है और रोहन भी ठीक है रोहन कल रात में जैसे लास्टू नाइट वो काफी जादा उसे खासी हुई थी तो कल सोने के बाद उ यहां पे देखने के लिए फ्रेंज आ गये है तो वो ऐसे थोड़ा सा टीवी देख रहा था तो तबियत खराब तो स्टडीज भी ओफ है ना हाँ आज किया आज उसने किया है थोड़ा सा तो आज सुभे को किया है और अभी फ्रेंज अभी कुछ काटून देख रहा है हो गया है बच्छों का यही होता है सच में हमें भी बहुत बुरा लगता है देखके और यही टाइम है उनका खेलने का क्योंकि यहां पे तो हर वक्त खेलना नहीं होता है जैसे मतलब वही है वेदर तो यह टाइम बहुत ही जादा परफेक्ट है बच्छों के लिए खेलने के लिए तो अभी जैसे कल से सभी निकल गए है खेलने के लिए तो रोहन भी जा पाएगा एक दो दिन में रोहन भी जाएगा तो अभी वो नहीं जा पा रहा है और यहां पे जब वो खरा रहता है तो फ्रेंज आते हैं थोड़ा सा उससे बाते वगेरा करके फिर जाते हैं त तो भाजी नहीं, एक सिंपल सी सबजी, ऐसा ही, क्योंकि इस टाइम पे तो स्पेशली लाइट खाना ही है, तो काफी दिनों से ऐसे लाइटी हम खा रहे हैं, तो इसलिए कल बहुत मन हो रहा था कि कुछ स्पेशल खाए, तो इसलिए हस्बन को बोला कि थोड़ा साब कुछ स् था, और बहुत अच्छा हुआ था, और एक भुर्जी भी, एक भुर्जी, चिकन करी, ये सब वो पहले से ही, मतलब शादी के पहले से ही वो बनाते हैं, बाकी जो है, वो मतलब धीरे-धीरे सीख गए है, तो एक भुर्जी भी अच्छा बनाते हैं, तो ये था, तो अभी जैसे आज से फिर से मैं back to track धीरे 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 ही कर रही हूं जादा कुछ मैं बहुत जल्दी जल्दी नहीं कर रही हूं खाना भी बन रहा है वहां पर तो बस कुछ देर बाद lunch करेंगे उसके बाद देखते हैं यहां पर जैसे धूप है अभी तो फिर से अगर हम थोरा सा ब पैठेंगे बाहर क्या देख रहे हूं हम फ्रेंज कैसे हो आप अभी अच्छा हो ब्रिलियंट हो अच्छा हो ब्रिलियंट हो अच्छा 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 हो अच्छा ह तो जैसे मैंने कहा एकदम सिंपल सा आज तो राइस है यह है दाल और यह बस एक यह सबजी बनाई है और साथ में अंडा पोच होगा तो यह है आज का लंच मेनू यह हॉप को क्लीन करना है तो आज है यहां पर बैंक हॉलिडे रोहन का इस वीक स्कूल आफ है तो अच्छा ही हुआ क्योंकि फ्राइडे वो स्कूल जा नहीं पाया तो और हम सोच रहते कि अगर यह वीक स्कूल होता तो शायद मिस हो जाता तो बहुत अच्छा हुआ कि यह वीक अभी हॉलिडे है तो घर में रहेगा रेस्ट करेगा तो ठीक हो जाएगा तो बस अभी थोरा सा क्लीन कर अगर वो अपने फील में वापस आ जाए जो भी उनके इंट्रेस्ट एडिया है मतलब लगता है कि तभी खुद बखुद धीरे ठीक हो रही है तो जैसा मेरा आज बहुत टाइम के बाद मैंने मतलब पूरा जो है मैंने देखा है तो अच्छा फील हो रहा है थोड़ा सा ल मैंने सोचा था मेरा कुछ काम था एक्छली तो वो करके मैं जाओंगी लेकिन वो लोग बोल रहे है कि नहीं अभी धूप अच्छी है आ जाओ नहीं तो अधर्वाइस धूप चला जाएगा उसके बाद तो हवा स्टार्ट हो जाती है तो मैंने का ठीक है तो बस अभी अभी दिर बाद आएंगे बोलो सच में मतलब बहुत टाइम पर जैसे हम यहां पर आना हमारा नहीं होता था तो कल से आ रहे है फिर से वो वाली फीलिंग आ रही है लास्ट ये जब हम यहां पर बैठते थे और यह जो माइल्ड एक हवा चलती है ना यह तो मुझे बहौत जादा पसंद है तेरस पे अभी काफी कल तो काफी भीड थी हम देख रहे थे हमारे मतलब टेरस पे काफी लोग जा रहे है तेरस में और यहां पर एक्चली जैसे कुछ बबल्स है मैंने दिखाय था बहुत पहले तो वो लोग अपने घर से ही कुछ खानावाना बना के स्न तो हम अभी हम नहीं जा रहे हैं सब ठीक हो जाए हमारे फैमिली में क्योंकि एक के बाद एक हमारा सिरीस चल रहा है तो सब ठीक हो जाए उसके बाद हम जाएंगे तेरस पे तभी एकदम शान्त है अच्छा लगता इस टाइम पे सच में और पतको पत्पे दोटे है औरार कर दो हम गाएंगा । प्लाइब दोज़ दोज़ जड़ा हुआ करा दोना डही हुआ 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 है रणने दो कि बज़ के तूूस करूँ़ है जो अए लुग है जो कि अलब और कुला दोस में हुग जोस सुटाव यह ओ़ भल खु़ है यह ज़ यहाँ ज़ है यह बपी दिल कर दोस्ती हम कि अलब है यह यह नग कि अलब यह कि अली लिग तो बस अभी जस्ट रोहन को थोड़ा सा कारा बना के दिया है और यह अभी रेगुलर बेसिस पे ही स्टार्ट हो चुका है क्योंकि कारा कितना एफेक्टिव है हम सबको पता है सर्दी खासी में स्पेशली जब भी उसका होता है इस टाइम पे तो मैं रेगुलर उसको कारा द बेच पे बंध हो चुका था और अभी फिर से स्टार्ट हो चुका है तो जैसे डेड़ी ही हम दे रहे है कारा उसे तो अभी जैसे वडही अच्छा हैं यहां पे तम देख रहते सभी निकल रहे हैं बाहर और आज कोई बच्चे जैसे यहां पे खेलने नहीं आए तो तो बस अब मैं वो काम करूंगी जो उस टेम पे मुझे करना था लेकिन बाहर चली गए थी तो आज का व्लोग यहां पेंड करती हूँ और नेक्स ब्लोग के साथ बहुत ही जल्दी मिलती हूँ तो आप सब बहुत-बहुत अच्छे से रहिए और जो भी प्रिकॉशन से लेते रहिए तो चलिए बाइबाय सी यू टेक कीर और गुड़ नाइट झाल